hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास class Of pawan में। तो bsc 1st year वाले स्टूडेंट के लिए केमिस्ट्री के फर्स्ट पेपर inorganic chemistry पर मैं वीडियो लेके आया हूँ। ये है न्यू कोर्स। तो इस पर जो क्वेश्चन है उसको किस तरीके से आप उसके आंसर लिखोगे और क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, इस पर मैं पूरा बताने वाला हूँ, तो लास्ट तक देखिएगा। और कुछ क्वेश्चंस इसमें भी छूटे हुए हैं तो बहुत जल्द मैं उसको बनाकर सेकंड वीडियो में अपलोड कर दूंगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पे देखिए जो पहला क्वेश्चन है वो है डी ब्रॉगली के तरंग समीकरण की सहायता से आपको तरंग और संवेग के मध्य संबंध स्थापित करना है। ठीक है, तो इस तरीके से देखिए डी ब्रॉगली का थ्योरी लिखेंगे, कण की दोहरी प्रकृति की व्याख्या करता है ये। और यहाँ से देखिए हम इसको प्रूफ करेंगे, देखिए lambda equal to H upon M V, ये हमको सिद्ध करना है। ठीक है, फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए संवेग व्युत्क्रमानुपाती होता है प्लांक नियतांक के, यहाँ तक, इसी को ही डी ब्रॉगली द्रव्य तरंग दैर्ध्य कहते हैं। फिर इसके बाद है हमारा अगला क्वेश्चन जो कि है पाउली का अपवर्जन नियम लिखिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पाउली का अपवर्जन नियम हमने यहाँ पे बताया हुआ है और साथ ही साथ इसका जो महत्व है ये भी आप लिख दीजिएगा। उदाहरण आप थोड़े कम कर सकते हैं चाहें तो, या तो ये नहीं एन इक्वल टू टू के लिए है तो पूरे एग्जाम्पल आपको देने होंगे, इसका थ्योरी आप थोड़ा कम कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे देखिए एन और ओ का एक तीसरा क्वेश्चन है, जहाँ पे तीसरे क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पे देखिए अयुग्मित इलेक्ट्रॉन तीन और दो क्यों होता है ये पूछा गया है। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की सहायता से हम इसकी व्याख्या करते हैं, तो इसको थोड़ा समझ के लिखिएगा। ठीक है, नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जैसे कि दिख रहा है, देखिए two P X one, two P Y one, two P Z one. ठीक है, जबकि ऑक्सीजन का क्या दिख रहा है देखिए two P X two, two P Y one, two P Z one, last दिखा रहा हूँ मैं, है ना। तो यहाँ पे देखिए तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे देखिए इसके पी कक्षक पे दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, तो उसी के आधार पर आपको उसकी व्याख्या करनी है। फिर आते हैं यूनिट नंबर फर्स्ट सॉरी सेकंड का ए में, जहाँ पे आपको समन्वय संख्या का परिभाषा देते हुए यहाँ पे समझाना है। इस तरीके से देखिए इसका महत्व क्या है ये सब आपको बताना है, नोट कीजिएगा इसको पूरा। फिर आते हैं फैजन का नियम क्या है, तो फैजन का नियम किस किस पर आधारित है, देखिए धनायन का आकार है, फिर इसके देखिए उदाहरण है, फिर आयनों पर आवेश, ऋणायन का आकार, फिर चौथा है धनायनों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ये कंप्लीट आपको लिखने हैं। फिर इसके बाद यूनिट नंबर थ्री का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है संयोजकता बंध सिद्धांत आपको बताने हैं। ठीक है, और इनकी सीमाएं भी लिखना है। तो ये देखिए संयोजकता बंध सिद्धांत ये हो जाएगा आपका, और यहाँ पे है देखिए इनकी सीमाएं।
फिर आगे बढ़ते हैं हम फोर्थ यूनिट में। तो यहाँ पे देखिए जैविक तंत्र में सोडियम और मैग्नीशियम का क्या क्या महत्व है ये हमको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने बता दिया हुआ है इतना, और इसके जो बचे हुए क्वेश्चन है मैं बहुत जल्द अपलोड करूँगा, तब तक इसे नोट कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत ही जल्द वीडियो अपलोड होगा। साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। सेकंड ईयर के वीडियो आपके लिए आने वाले टाइम में अपलोड होंगे, तो यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि हमारे चैनल से आपको बहुत कुछ सीखने को मिले। तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।